नमस्कार, यूपी मिश्रा का इनसाइड झारखंड की ओर से। आज मैं आप लोगों को सिंह राशि के बारे में बोलूँगा। आपको एक दो दिन प्रतीक्षा करनी पड़ गई, कोई बात नहीं है, मीन तक बोलूँगा मैं, कारण कि मंगल और सूरज दो प्राइम फैक्टर हैं जो राशिफल में बहुत बड़ा अंतर करते हैं। और इंसिडेंटली दोनों ग्रह क्रूएल प्लेनेट भी हैं, कठोर ग्रह भी हैं, इसलिए इनके बारे में जानना ज़रूरी है। बुध लगभग समान रिजल्ट देते हैं, जब तक एकदम एडवर्स ना हो तब तक ठीक ही रिजल्ट देते हैं, या जब तक मैं बोल ना दूं कि बुध खराब हैं तब तक। और इसके पहले आप लोगों ने देखा कि नक्षत्र सिद्धांत के हिसाब से शनि और गुरु की व्याख्या हमने की थी सूरज में रहते रहते, नवांश के साथ भी हमने इसके बारे में बताया था। तो शनि के बताने का समय आ गया है, इसलिए कि शनि सूरज जो बारह एक को दस में आएंगे, यहाँ पर शनि भी हैं और शनि और सूरज की दूरी घटती चली जाएगी, तो शनि अस्त हो जाएंगे। शनि अस्त होंगे तो डिफेक्टिव हो गए, अब डिफेक्टिव होंगे तो शनि खराब हो जाएंगे, इनके जो अच्छे रिजल्ट हैं वो ना मिलेंगे, जो सम रिजल्ट हैं वो बुरे हो जाएंगे, बुरे रिजल्ट थोड़ा अधिक बुरे हो जाएंगे। तो मैं उस पर भी आना चाहता हूँ, लेकिन अब सिर्फ इसी राशिफल पर अटका रह जाऊँगा तो आज तो सिंह है, छः दिन सात दिन और लगेगा, लगातार बोलूँ तब देखता हूँ क्या करूँ मैं। लेकिन शनि के बारे में जानकारी ज़रूरी है, जब ये अस्त हो जाएंगे तब इनकी जानकारी बहुत ज़रूरी होगी। तो पहले नक्षत्र सिद्धांत के हिसाब से आपको ध्यान देना होगा। कहा है कि चंद्रमा के नक्षत्र में शनि और गुरु चले जाएंगे। तो आज मैं सिंह राशि के लिए सूरज क्या दे रहे हैं ये बात बता रहा हूँ। सिंह राशि में जब सूरज रहेंगे 15 अगस्त से 15 सितंबर के बीच में, हमने यहाँ पर लिख दिया है, लाल से तारीख लिख दिया है। 15 अगस्त से 15 सितंबर के बीच में जब सूरज यहाँ रहेंगे तो सूरज बली होंगे, तो आपकी मान मर्यादा रुतबा प्रतिष्ठा बढ़नी चाहिए। सिंह राशि वालों के लिए बात कर रहा हूँ, मान मर्यादा रुतबा प्रतिष्ठा वगैरह बढ़नी ही चाहिए। हाँ, चूँकि चंद्रमा भी इसमें है तो चंद्रमा के जब ये नज़दीक आ जाएंगे, 12 डिग्री नज़दीक में आ जाएंगे, तो थोड़ा आपको ये देखना पड़ेगा कि कौन सा दिन आपके लिए ख़राब पड़ रहा है, कौन सा दिन कौन सा तारीख आपके लिए ख़राब पड़ रहा है, वो आपको चेकआउट कर लेना पड़ेगा। कारण कि 12 डिग्री नज़दीक आने से ये चंद्रमा जल जाएंगे, तो कौन सा जो तारीख है बद्ध तारा में पड़ रहा है, विपत तारा में पड़ रहा है, तो ये सब चेक कर लेना पड़ेगा। प्रत्यारी तारा में पड़ रहा है, वो सब दिन आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। जो बोल रहा हूँ उसको नोट कर लीजिए। राशिफल सही माने में एक जन्म कुंडली देखने से ज़्यादा कठिन राशिफल देखना है। देखते हैं ना, टुकड़े में मैं बोलना पड़ रहा है, एक साथ समेट के बोलूं तो एकदम झूठा साबित हो जाऊंगा मैं। तो सूरज जब यहाँ पर रहेंगे, सिंह राशि में रहेंगे, तो आपके लिए मान मर्यादा रुतबा प्रतिष्ठा सारी चीज़ें मिलेंगी और खर्चे अधिक होंगे। जब ये चंद्रमा के नज़दीक आएंगे तो खर्चे बहुत होंगे और शॉर्ट जर्नी भी होंगी जो अशुभ होंगी। शॉर्ट जर्नी, छोटी-छोटी जो जर्नी होगी वो अशुभ होगी। यदि आप नदी के किनारे किनारे या पानी के किनारे या बड़े ड्रेन है उसके किनारे किनारे रोड के किनारे चल रहे हैं तो नुकसान होगा। जैसे मैंने कहा था कि देखिए, संघर्ष चक्र के हिसाब से दिखाई दे रहा है कि परिवहन विभाग में थोड़ी गड़बड़ी है। इंडोनेशिया का प्लेन तो गिर गया और तमाशा भी हो गया, कुछ पार्लियामेंट्री तमाशा बड़े देश में। तो समय तो सही में बहुत अच्छा नहीं है। मैं बोलता हूँ तो लोग हम पर व्यंग्य करते हैं कि ऐसे करके बोलते हो कि सब दिन तो नक्षत्र खराब है। खराब है बॉस। जब मैं बोलता हूँ कि शादी नहीं करना है, अभी पीरियड ठीक नहीं है, तो बेवकूफ़ नहीं हूँ मैं। बेवकूफ़ के ऐसा कोई बात नहीं कर रहा हूँ। मैं वार्निंग दे रहा हूँ कि आपकी बेटे का कीमत दस लाख नहीं है, पचास लाख नहीं है, करोड़ नहीं है, सौ करोड़ से भी ऊपर है आपके एक बेटे और बेटी की कीमत। और आप अपनी खाम ख्याली में झूठ मूठ का शादी करा करके उन लोगों को इतनी तकलीफ दोगे कि आंख से आंसू गिरता रहेगा, सारा जीवन रोते रहेंगे लोग। तो सूरज जब यहाँ रहेंगे तो आप चंद्रमा का पोजीशन किस राशि में है, उसमें कितना बल है, ये समझ लेना ज़रूरी है। अदरवाइज सिंह राशि में 15 सितंबर तक ये आपको 2021 की बात बोल रहा हूँ, मान मर्यादा, रुतबा, प्रतिष्ठा, प्रमोशन तक दिला सकते हैं। सूरज जब 16 अक्टूबर से 15 नवंबर के बीच में रहेंगे तुला राशि में, तो तुला राशि में सूरज नीच के होते हैं और ये थर्ड हाउस जो है ये अपने से छोटे भाई का होता है। तो there there can be some disputes with your youngers, जिसमें आपकी मर्यादा की हानि हो सकती है। लेकिन चूंकि यहाँ पर चंद्रमा से तीसरे पापग्रह शुभ होते हैं, तो इनका कहना है कि सब कुछ होने के बाद भी सात नंबर है, सात वेस्ट को बोलते हैं, तो वेस्टर्न साइड से कुछ लाभ दिखता तो है तुला राशि से। तुला राशि पर्यावरण को भी बोलते हैं, व्यापार को भी बोलते हैं, तो और इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स को भी बोलते हैं, तो इन सब चीज़ों से कुछ लाभ भी हो सकता है। लेकिन सूरज रहेंगे यहाँ पर नीच, आपकी प्रतिभा, आपकी प्रतिष्ठा, आपकी मर्यादा थोड़ी सी ढकी ढकी छुपी सी रहेगी, कभी आप बदनाम भी हो जा सकते हो। तो यही सूरज 15 नवंबर से लेकर के 15 दिसंबर, 14 दिसंबर तक वृश्चिक राशि में रहेंगे। ये इनका मित्र का घर है। चौथे घर में सूरज बहुत अच्छे नहीं माने गए हैं। शिक्षा के क्षेत्र में ठीक है, विद्यार्थियों के लिए ये ठीक है, लेकिन गृहस्थों के लिए थोड़ा सा ये कड़ा हो गया। घर के अंदर में थोड़ी सी अनबन, थोड़े से डिस्प्यूट, थोड़ी सी परेशानी, ये संभव है। या आप जहाँ रह रहे हैं, आपके उत्तर में जो परिवार रहता होगा किराए पर या आपके घर लेकर के अपना, जो पड़ोसी आपके उत्तर में है उनसे थोड़ा सा चकचक हो सकता है आपका, ध्यान रखिएगा। और फिर यही सूरज धनु राशि में आएंगे चौदह बारह से लेकर के बारह जनवरी तक, बारह जनवरी दो हज़ार बाईस तक जो भी चल रहा है, इस पीरियड में ये नौ नंबर में रहेंगे। सूरज नौ नंबर में रहेंगे। सूरज जब नौ नंबर में रहते हैं तो सूरज अग्नि तत्व, नौ नंबर अग्नि तत्व और फिफ्थ हाउस अग्नि तत्व। सो अग्नि से रिलेटेड खतरा अधिक बढ़ सकती है। प्लेन जल जाए, गाड़ी जल जाए, बर्फ तो गिर रहा है लेकिन इसके बाद भी अग्नि की घटनाएँ रहेंगी। जंगलों में आग लग जाती है, कारखानों में आग लग जाती है, वो सब बात में यहाँ दिख रहा है। लेकिन ये पूर्वी क्षेत्र की बात है, पूर्वी क्षेत्र की बात है ये। और 12 जनवरी से लेकर के 12 जनवरी 2022 से लेकर के 12 फरवरी 2022 तक ये सूरज ठीक रहेंगे। मकर संक्रांति जिसको बोलते हैं, मकर संक्रांति, मकर संक्रांति तक ये सूरज बहुत शुभ रहेंगे। उत्तरायण की ओर जब भी कोई ग्रह प्रवाहित होते हैं, चलते हैं, तो उनके अंदर में शुभता आ जाती है। दक्षिणायन की तरफ जब चलते हैं तो उनके अंदर में थोड़ी सी कमी आ जाती है उनके तेज में। तो सूरज 12 जनवरी से लेकर के 12 फरवरी तक भी ये शुभ माने जा सकते हैं, लेकिन ये शत्रु का राशि है, मकर राशि है, ये शनि का राशि है, तो थोड़ी बहुत बाधा शनि के स्वरूप जो लोग हैं उनके द्वारा संभव हो सकता है। यदि आप ऊंचे पोस्ट पर हो, काम कर रहे हो, तो आपके पीछे यदि कोई लगा है तो ये समझ लीजिए कि वो आदमी श्याम वर्ण का है, थोड़ा लंगड़ा के चलता होगा या थोड़ा कुबड़ा है, हल्का सा कुबड़ा भी हो सकता है, लिम्पिंग करके चल सकता है, ऐसा भी हो सकता है। और आपके घर से दक्षिण दिशा में रहता है, या आप जिस शहर में रह रहे हो उस शहर के दक्षिण क्षेत्र से ये आता है और छोटी जाति का है, ये व्यक्ति आपको हार्म करेगा। <coughs> तो चूंकि मैं आपको पहले से बता रहा हूं, आप ध्यान देंगे तो आप झांसे में नहीं फंसेंगे, आप षड्यंत्र में नहीं फंसिएगा, नहीं तो षड्यंत्र में फंसने की बात दिखती है इस मकर संक्रांति में आपके लिए। लेकिन उत्तरायण होने के कारण सूरज में कुछ दम आ गया विशेष। महात्मा भीष्म भी रुके हुए थे ना तीर पर, उन्होंने कहा कि जब उत्तरायण आ जाएगा तो मैं प्राण त्याग करूंगा। सो ऑस्पिशियस इज उत्तरायण। तो मकर संक्रांति तक सिंह राशि वालों के लिए थोड़ा समय अनुकूल ही है, लेकिन षड्यंत्र से बचेगा। Try to help yourself.
इसके बाद सूरज जब 13 जून से 15 जुलाई तक रहेंगे तब भी शुभ रहेंगे। मैं अच्छा गुड पीरियड बता रहा हूं मैं आपको। सूरज जब 13 जून से 15 जुलाई तक मिथुन राशि में रहेंगे तो आपकी इनकम की वृद्धि होगी, आपका प्रमोशन हो सकता है, आपको इंक्रीमेंट मिल सकता है, आपके पैसे लौट सकते हैं, या बिना मांगे ही कुछ लोग आपको अपने आपका पैसा कहीं हो तो वो दे देंगे। और ये ये घटना पश्चिम दिशा के दिशा को इंडिकेट कर रहा है, वेस्टर्न साइड से। और ये तीन नंबर मिथुन को बोलते हैं, ये स्त्री राशि है। तो कुछ लाभ ऐसे लोगों से भी हो सकता है, आपके घर में बड़े बुजुर्ग होंगे, औरतें होंगी जो आपको विशेष मदद कर सकती हैं। तो सूरज ये तीन जगह में, तुला राशि में, मकर राशि में और मिथुन राशि में पॉजिटिव होंगे। मकर संक्रांति में एक बात बोलना भूल गया मैं कि सूरज के कारण आपके शत्रु आपको बाधा नहीं पहुंचा सकेंगे, ये सत्य है। शत्रु आप पर कोई भी बाधा नहीं पहुंचा सकेंगे। अब शत्रु शब्द से तो थोड़ा अच्छा नहीं लगता है आपको, मैं इतना ही कह सकता हूं कि आपके ऑब्स्ट्रक्शंस नहीं रहेंगे। आपके जितने ऑब्स्ट्रक्शंस होंगे वो सॉल्यूशन में बदल जाएंगे, उसको आप सॉल्व कर सकेंगे, ये बात है, ये सही शब्द ये है। तो सूरज की स्थिति ऐसी है और सूरज जब एक नंबर में रहेंगे तो ये नाइन्थ हाउस में रहेंगे, बेस्ट हाउस में रहेंगे और उच्च के भी रहेंगे, हंड्रेड परसेंट स्ट्रांग रहेंगे। और बारह चार से लेकर के तेरह पाँच का ये समय है। इस एक महीना में यदि आप जो भी परीक्षा दे रहे हैं आप ज़रूर पास करेंगे, ज़रूर कंपीट करेंगे। सिंह राशि वाले ये समझ लीजिए कि 12 अप्रैल से 13 मई तक का समय आपके लिए स्वर्णिम संयोग लेकर के आया है। इसमें एक छोटा सा गाछ लगा दीजिए, बरगद का वृक्ष हो जाएगा बढ़ करके। आप कुछ भी कर सकते हो इस पीरियड में, कुछ भी अच्छा काम अपने लिए आप प्लानिंग कर सकते हो, इसको उपयोग करें। ये पीरियड भी बहुत अच्छा जाएगा 12 अप्रैल से 13 मई तक के अंदर में।
तो मैंने अच्छे पीरियड ही आपको छांट करके बता रहा हूँ, बुरे पीरियड नहीं बता रहा हूँ, गुड पीरियड्स। अब जैसे मीन में आएंगे तो चंद्रमा से अष्टम आएंगे तेरह तीन से लेकर के बारह चार तक, तो ये पीरियड ठीक नहीं रहेगा। खास करके ऐसे लोगों को जो स्विमर्स हैं, जो तालाब में सीख रहे हैं, नदी में सीख रहे हैं, या जो पार्क में क्या बोलते हैं क्लब में सीख रहे हो स्विमिंग के लिए, तो कम से कम जो बच्चे हैं जो अनाड़ी हैं उनको जल में नहीं जाने दीजिए। एक महीना के बाद इस पीरियड को छोड़ करके उपयोग में लाइए। तो आशा है आप लिख लीजिएगा। मैंने लिखा है कि तुला, मकर, मिथुन, मेष और धनु, इसमें जब जब सूरज रहेंगे आपके लिए शुभ रहेंगे। तुला, मकर, मिथुन, मेष और धनु, और मैंने डेट इसी में लिख दिया है, पूरा डेट यहाँ भी लिख दिया है और यहाँ भी लिख दिया है। Now coming to Mangal, Mars. Mars Singh राशि वालों के लिए मित्र होते हैं, योग कारक होते हैं, मददगार होते हैं, राजयोग देने वाले हैं, रियल प्रॉपर्टी देने वाले हैं, सारा काम ये करेंगे। सिंह राशि वालों के लिए मंगल बेस्ट प्लैनेट के हिसाब से इनको आपको ट्रीट कीजिए, बेस्ट बेस्ट प्लैनेट। तो ये मंगल को मैं यहाँ लिखा हूँ, इस जगह लिखा हूँ। अब मंगल एक नंबर में पच्चीस बारह से उन्नीस दो तक है, पच्चीस बारह से पच्चीस बारह बीस, पिछले साल का जो दिसंबर है, पच्चीस दिसंबर से बीस से लेकर के उन्नीस फरवरी तक मेष राशि में है। तो पाँच नंबर में मंगल योग कारक की प्लैनेट है, बेस्ट प्लैनेट है, सुई से लेके पहाड़ तक यही देना है, इन्हीं को देना है। किसी दूसरे ग्रह को कोई अधिकार नहीं है कि बिना मंगल से पूछे कुछ दे दें आपको, ये इसकी संभावना नहीं है। इस बात को आप समझ लीजिए। Mars is the best planet for you. तो 25 दिसंबर 2020 से लेकर के 19 फरवरी 2022 तक ये समय आपका बहुत बढ़िया है। सॉरी, बाईस बोल रहा हूँ, 25 दिसंबर से लेकर के 19 फरवरी 2021 तक का ये समय आपका बहुत बढ़िया है, लकी पीरियड है। It is not only lucky period, it is a very lucky period, very lucky period.
तो जो लोग रियल एस्टेट का काम करते हैं, ज़मीन जायदाद, मकान, भूमि, भवन, दुकान, प्लॉट बना करके ज़मीन बेचते हैं, छोटे छोटे टुकड़े करके बेचते हैं, उनके लिए बहुत बढ़िया समय है। जो लोग माइनिंग करते हैं, विशेष करके आयरन ओर वगैरह का माइंस, उनके लिए भी बहुत Lucky पीरियड है। तो इसको खास करके नोट कर लीजिए, जो लोग सिंह राशि वाले हैं, सिंह राशि का तो मैं भी हूँ, सॉरी मैं मकर सिंह लगन का हूँ, मकर राशि है मेरा। तो इसमें राशि के बारे में मैं ज़्यादा बोल रहा हूँ, राशि से बोल रहा हूँ, और बहुत पहले मैं बोल चुका हूँ कि 80% राशि से रिजल्ट देखिए और लगन से 20% रिजल्ट का अनुमान करा लीजिए, दोनों को मिला लीजिए तो सही हो जाएगा। अब यहाँ पर हमने वेरी Lucky पीरियड दिया है, लिखा हो वेरी Lucky पीरियड, लेकिन मैं इसमें नवांश का उपयोग नहीं कर रहा हूँ। Lucky पीरियड है, ठीक होगा ही, ये मान के मैं चल रहा हूँ। लेकिन यदि राक्षस नवांश हो जाएगा, राक्षस नवांश में जब पड़ेगा उसमें थोड़ी कठिनाई के साथ Lucky पीरियड आएगा, आसानी से नहीं होगा ये। राक्षस नवांश में ये थोड़ा ज़्यादा कठिन हो जाएगा, मतलब आप बहुत लाउड हो जाएंगे। जो आजकल नेतागिरी करते हैं, किसी की बात नहीं मानते हैं, उनकी अपनी लाठी चलती है, दूसरे की लाठी नहीं चलती है। तो यदि आप दबंग हैं तो मत रहिएगा दबंग, कारण कि ये आपको धोखा भी दे सकता है। राक्षस नवांश का होगा तो आप जेल भी जा सकते हो। उसी तरह से 11 अप्रैल 2021 से लेकर के तीस पाँच, ग्यारह अप्रैल 2021 से तीस पाँच दो हज़ार इक्कीस, बीस हज़ार, सॉरी, बीस सौ इक्कीस तक मिथुन राशि में रहेंगे मंगल। मिथुन राशि मेरे हिसाब से बारहों राशि में या बारहों लग्न में सबसे गरीब है बेचारा, सबसे कोमल है, सबसे मुलायम है। ये आटा का लोहिया है, ऐसे करके सांप बना लीजिए, चड़ियाँ बना लीजिए, जो मर्जी है, परोठा बना लीजिए, रोटी बना लीजिए, जो भी कीजिए, वही मिथुन राशि है। It is very soft. और मंगल सबसे हार्डेस्ट प्लेनेट है, बहुत कठिन, बहुत कड़े ग्रह है। इस मंगल से राहु डरते हैं, राहु को कोई ग्रह पछाड़ नहीं सकता। राहु डरते हैं तो सिर्फ मंगल से डरते हैं, कभी राहु जीतते हैं, कभी मंगल जीतते हैं। तो ये मिथुन राशि में जब 11 अप्रैल 21 से लेकर के 30 मई तक बहुत बढ़िया है, शुभ है, इसका भी उपयोग कर लीजिएगा।
ये तीन नंबर को लिखने पढ़ने की चीज़ बोलते हैं, डॉक्यूमेंट्स की चीज़ भी बोलते हैं। तो जो लोग शिक्षार्थी हैं उनके लिए तो ज़रूर बहुत बढ़िया समय है। This is the additional good period for you. सूरज के जरिए जो बोल रहा हूँ, इसको जरिए जो बोल रहा हूँ, तो देखिए यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच और फिर यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच चार नौ महीना, नौ जोन या नौ राशियाँ आपके लिए फलद हैं, अच्छा रिजल्ट देने वाले हैं, इसको नोट कर लीजिएगा। लेकिन राहु दो नंबर में है आकाश में, अभी राहु दो नंबर में है जो पूरा 2021 तक रहेंगे, और सूरज मंगल इसमें रहेंगे उन्नीस दो से ग्यारह चार तक यहाँ पर रहेंगे मंगल। मंगल इस पीरियड में रहेंगे यहाँ, तो वहाँ राहु भी रहेंगे, तो दोनों में युद्ध भी होगा, दोनों में युद्ध भी होगा। तो जमीन जायदाद मकान भूमि भवन को लेकर के थोड़ी बहुत मर मुकदमा झंझट झगड़ा ये सब संभव है। तो अपने बुद्धि से जो काम करना है वो कीजिएगा, सिर्फ वकील के चक्कर में मत पड़िएगा, अपनी बुद्धि का भी उपयोग कीजिएगा। ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ को मुकदमा के जरिए ही सुलझाया जाए। लीगल मैटर में खड़ा होकर के जाइएगा तो ये बहुत दूर तक चला जाएगा, कारण कि ये फिक्स्ड साइन में है, दो नंबर फिक्स्ड साइन में है। तो झगड़ा होगा तो छोटा चीज़ नहीं, वो गाछ रोपा जाएगा, झगड़े का गाछ हिला नहीं सकिएगा, फिर वो लंबा चलेगा, आपके बाल बच्चे तक चला जाएगा। तो इस इस पीरियड को अवॉइड कीजिए। 19 फरवरी से लेकर के 11 अप्रैल तक का पीरियड को थोड़ा सा लो प्रोफाइल में मेंटेन कीजिए। मान मर्यादा रुतबा प्रेस्टीज इशू मत बनाइएगा, शांत होकर के निकालिए। और एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखिए, मन को चौकन्ना रखिए, ज्ञान को चौकन्ना रखिए एकदम, कि कोई धोखा तो नहीं दे रहा है आपको। एक श्याम वर्ण का आदमी, धुएं के रंग का आदमी जो शॉर्ट हाइट का होगा वो थोड़ा धोखा दे सकता है, वो विजातीय आदमी भी हो सकता है, आपके धर्म का आदमी नहीं है। तो ये ध्यान देख ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। और होपफुली आप जहाँ रहते हो या आपका जन्म जहाँ हुआ है उससे वे दक्षिण के प्रांतों में, दक्षिण के एरिया में, साउथ जोन में वो रहता होगा वो आदमी। तो मैं थोड़ी सी गंभीर बात भी रेफरेंस के साथ आपको बताया हूँ कि उन्नीस से लेकर के ग्यारह अप्रैल तक आपको सावधान रहने की ज़रूरत है।
ठीक उसी तरह से 30 मई से लेकर के 18 सात तक मंगल नीच के रहेंगे चार नंबर में। अब ये खतरे का घर है, मैंने यहाँ पर लिखा है वेरी भी बैड, वेरी बैड। तो आज भी बहुत सारे मकान में कुआं है, बहुत सारे गांव में, देहात में, ऐसे जगह में घर में कुआं है। पहले घर में कुआं बनाते थे लोग, कारण कि घर के औरतें पर्दा नशीन होती थी, बाहर नहीं जाती थी और पानी तो पानी है, चाहिए ही। तो जो घर में कुआं है वो लोग बहुत सावधान रहें कि आपके बाल बच्चे या औरतें या आप खुद कुएं से पानी ना निकालें। आजकल तो घर घर नल लगाई जा रही है और लग गई है सभी जगह। तो जो व्यक्ति सबसे बलिष्ठ हो, बलवान हो, वो थोड़ा पानी निकाल करके जो चौकन्ना है वो और जो तैरना जानते हैं वो पानी निकाल करके घर के काम के लिए अलग से रख दें और किसी को नहीं जाने दें। चार नंबर का मंगल एकदम निगेटिव होता है। चार नंबर का मंगल निगेटिव काम ज़्यादा करते हैं। हालांकि चार नंबर के मंगल आठ नंबर के चंद्रमा नीच होने के बाद भी अशुभ नहीं होते, लेकिन एक्सटर्नल इंजरी दे सकते हैं, चोट लगा सकते हैं, छाती में तकलीफ दे सकते हैं। अब यही पीरियड है 30 मई से लेकर के 18 सात तक, जिनको थोड़ा भी कार्डियक प्रॉब्लम है वो एग्रीवेट कर जाएगा, इसी पीरियड में एग्रीवेट कर जाएगा। अभी आपको कुछ नहीं मालूम हो रहा है, लेकिन जैसे ये पीरियड आएगा 30 मई से लेकर के 18 सात तक, तब आपको अंदाज लग जाएगा नहीं छाती में कुछ तो प्रॉब्लम है, कुछ तो डिफेक्ट है, तभी तो थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, सांस छोटी होती जा रही है, छाती कोऑपरेट नहीं कर रहा है, धड़कन तेज हो रही है, ये सब चीज़ आपको अंदाज लगने लगेगा। तो इस पीरियड में उत्तर दिशा जाना ठीक नहीं है, पानी में जाना ठीक नहीं है। Water is your enemy. Singh राशि, सिंह राशि वालों के लिए 30 मई से लेकर के 18 जुलाई तक का समय पानी से दूर रहने का है। अब पानी का बहुत अर्थ होता है, वो नदी ही नहीं, कुआं ही नहीं, तालाब ही नहीं होता है। पानी जो आप घर में पीते हैं वो पॉल्यूटेड पानी यदि हो, उसमें गंदगी हो, तब भी आप बीमार हो सकते हैं, छाती में कुछ रोग आ जाएगा। The carrier will be water, carrier will be liquid. जो भी आप लिक्विड पी रहे हैं, कोका कोला, पेप्सी, फैंटा वगैरह कुछ भी चीज़ आप ले रहे हो, सावधान होकर के उसका एक्सपायरी डेट चेक कर लो।
ये बहुत खास बात बोल रहा हूँ, कारण कि चार नंबर का मंगल इट इज़ वेरी ट्रेचरस, बहुत धोखा दे देता है, आदमी को पता नहीं चलता है, कारण कि कभी न कभी हर साल एक बार तो ये चक्कर लगता ही है, और इग्नोरेंस पे थोड़ी तकलीफ भी होती है तो हम लोग उसको भूल जाते हैं। फिर अठारह सात से 18 जुलाई से लेकर के 3 सितंबर तक मंगल पाँच में रहेंगे, मित्र के घर में रहेंगे। तो मंगल अग्नि तत्व, सिंह राशि अग्नि तत्व, लग्न अग्नि तत्व, तो फिर ये अग्नि की बात आ गई। अग्नि का खेला होगा, बवंडर होगा, कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं। आग, चहुओं ओर आग लग जाए, पूरब दिशा की ओर आग लग जाए, कहीं पर सोए हुए वल्कनो हैं वो इरप्ट कर जाएं। लेकिन ये चंद्रमा मन को बोलते हैं, किसी भी कारण से मन में थोड़ी सी दुख रहेगी, दुख रहेगा किसी भी कारण से, थोड़ा सा मन अशांत रहेगा। And take care of your माता जी, अपने माता जी का भी आप ध्यान रखिएगा इसी पीरियड में। इसके बाद मंगल जब तुला राशि में आएंगे उन्नीस दस से तीन बारह इक्कीस तक, ये समय ठीक है, ठीक है मतलब शुभ है, ऑस्पिशियस है। गड़बड़ी सिर्फ इतना ही है कि तुला राशि बोलते हैं शुक्र को, विकल को, और उसी में मंगल रहेंगे, तो मंगल चाहेंगे कि आपके गाड़ी को कहीं न कहीं टकरा दें, आग लगा दें या उसमें कुछ झंझट पैदा कर दें। तो इतना आपको ध्यान रखना होगा कि अग्नि में समय है तो आपके गाड़ी में एक हथौड़ा होना चाहिए छोटा सा, जिससे जब आवश्यक हो तो तोड़ करके आप निकल सकें। चाहे सेंट्रल लॉक लग जाता है तो सब बंद हो जाता है, निकलना मुश्किल हो जाता है। कम से कम बोनेट के सामने में जो शीशा लगा हुआ है काफ़ी चौड़ा होता है, उसी को तोड़ करके निकला जा सकता है आग लगने से, या जैसे भी हो ग्लास तोड़ करके निकलने के लिए इतना जगह एक हथौड़ा जरूर रखिए या पत्थर रखिए अपने गाड़ी में। इस पीरियड में खास करके तीस पाँच से लेकर के 18 जुलाई तक और 18 जुलाई से लेकर के 3 सितंबर तक। Prevention is always better than cure.
Prevention is always better than cure. अब ऐसे दुखद पीरियड के भीतर में यदि कहीं लोग शादी ब्याह करते होंगे तो मिश्रा जी क्या बोल रहे हैं? मैं आपके, आपका शत्रु तो नहीं हूँ, मैं तो आपको देखा भी नहीं हूँ, हमसे आपका कोई परिचय भी नहीं है। मैं तो जन कल्याण के नाते बोल रहा हूँ कि इसमें यदि कुछ इतने कठिन पीरियड में यदि कुछ मीठा संजोग होगा तो झंझट वाली तो बात है। और पंडित जी लोग जो विवाह की तिथि निकालते हैं उसमें दस दोष को लोग बहुत माइन्यूटली चेक करते हैं, तो वो अपने पंचांग के हिसाब से तो जो शुद्ध रेट है वो निकाल के दे देते हैं, लेकिन आपके लिए वर और वधू के लिए वो दिन सही है या नहीं इसको कौन चेक करेगा? आप ही ना चेक करेंगे। आपके पंडित जी को वो, वो आता ही नहीं सिस्टम। आप तो सीख लीजिए, वो तो मेरी चीज़ नहीं सुन रहे होंगे, आप तो सीख लीजिए। मैंने जो किताब लिखी है don't be afraid of mass dosha, उसमें थोड़ा सा हमने कुछ परिचय के हिसाब से, कुछ जो लोग पढ़ना चाहते हैं उसके हिसाब से एक दो चैप्टर लिखी हुई है, लेकिन नक्शा बना करके उसमें कुंडली बना करके हमने अनेक पॉसिबल जितने भी वेरिएशंस हो सकते हैं सारे वेरिएशन दे करके हमने लिखा है कि yes marriage is possible with none Mangla लड़का और लड़की, marriage is not possible, this marriage should not take place, ऐसा करके हमने अपना कमेंट दिया है। तो यदि आप थोड़ा सा भी ब्रेन को एक्सरसाइज करेंगे then you will be a master of Mangal dosha. At least आप समाज का बहुत बड़ा उपकार कर सकेंगे। मैं सिर्फ पैसे कमाने के लिए नहीं लिया, मैं चाहता हूं कि जो लड़के और लड़कियां हैं जिनकी शादी खुद होनी है, यार अब तुम तो देख लो क्यों ये दो अज्ञानी पंडितों के भरोसे चल रहे हो, जो श्राद्ध कराते हैं वही आदमी छठियार कराते हैं, वही आदमी सब पूजा भी कराते हैं। He is master of all. जो स्पेशलाइज्ड हैं जो एस्ट्रोलॉजर उनसे सलाह करो, और नहीं तो तुम, मैं जो लिखा हूँ उसको पढ़ के तुम देखो, यदि नहीं समझ सके तो हमको चिट्ठी लिखना। हमने इतने एग्जाम्पल्स दिए हैं, इतने वेरिएशंस दिए हैं कि अंधे को भी समझ में आ जाए। फुल प्रूफ हमने बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए हैं, और जिसमें न्यूट्रलाइजेशन संभव है कि ये मंगल दोष है लेकिन ये न्यूट्रलाइज्ड हो गया है, so there is no Mangal dosha. बिना मंगल दोष वाले लड़के या लड़की से भी शादी की जा सकती है। बहुत डिटेल में हमने दिया है और मेरी ये पहली कृति है। मैंने देखा।